नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel few minute study में। दोस्तों, जो भी छात्र बिहार बोर्ड से इंटर में एडमिशन लेंगे उन सभी का first merit list Bihar board ने कल O F S S website पर कल ग्यारह बजे जारी कर दिया। लेकिन आपको बता दें, कल ग्यारह बजे से लेकर अब तक बिहार बोर्ड का जो साइट है ओ एफ एस एस जो अभी तक खुल नहीं रहा है। यानी जैसे ही सभी छात्र अपना फर्स्ट मेरिट लिस्ट डाउनलोड करने के लिए O F S S site को खोलते हैं तो उसके सामने ऐसा देखने को मिलता है, यानी विंडोज सर्वर, यानी इसका मतलब है ये सर्वर एरर चल रहा है, यानी ये सर्वर नहीं खुलेगा, सर्वर क्रैश कर चुका है। तो दोस्तों फाइनली सभी छात्र जैसे ही खोलते हैं ओ एफ एस का साइट तो इसको ऐसा देखने को मिलता है। दोस्तों सभी छात्र परेशान है कि आखिर कैसे आप फर्स्ट मेरिट लिस्ट को डाउनलोड किया जाएगा ताकि छात्र अपना एडमिशन ले पाएंगे स्कूल कॉलेज में, क्योंकि आपको बात है एडमिशन के लिए डेट भी बहुत कम रखा गया है, क्योंकि बिहार बोर्ड ने साफ तौर से कल बताया है कि अठारह से लेकर चौबीस अगस्त के बीच ही सभी छात्रों का एडमिशन होगा, क्योंकि जिसका फर्स्ट मेरिट में नाम आएगा उसका एडमिशन अठारह से लेकर चौबीस अगस्त के बीच ही एडमिशन लेना होगा। लेकिन आपको बता दें इसी बीच में सर्वर जो एरर चल रहा है, यानी अभी तक किसी भी छात्र ने अपना फर्स्ट मेरिट लिस्ट डाउनलोड नहीं किया है, नहीं किसी ने एडमिशन लिया है। तो इतने कम दिनों में सभी छात्र एडमिशन कैसे ले पाएंगे, बहुत बड़ी परेशानी आ चुकी है सभी छात्रों के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो में हम हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि आखिर ये वेबसाइट कैसे खुलेगा और कब खुलेगा और छात्र एडमिशन कैसे लेंगे, क्योंकि आपको बता दें अठारह से चौबीस अगस्त के बीच ही एडमिशन होगा। तो क्या है पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिए, क्योंकि आपको बता दें पूरे बिहार के बच्चों के यही परेशानी है कि आखिर जो ये साइट है ये नहीं खुल रहा है। तो पूरी जानकारी मिल जाएगी इसीलिए वीडियो में, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिए। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक कर दीजिए, और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि ऐसे ही जितने भी अपडेट्स होती हैं उसका हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए आज के इस वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको हम कुछ बता देते हैं कि जैसे सभी छात्र क्रोम ब्राउजर यानी गूगल पर सर्च करते हैं O F S S dot in, यानी जैसे ही बिहार बोर्ड के जो साइट है उसको सर्च करते हैं गूगल पर, उसके सामने ऐसा खुलकर आ जाता है, यानी सर्वर एरर दिखाई देता है, यानी क्रैश कर चुका है। चलिए आप आपको जानकारी देते हैं कि क्या है जानकारी। तो दोस्तों यहाँ पर आपके स्क्रीन पर साफ तौर से दिख रहा होगा, यहाँ पर साफ तौर से बताया गया है कि O F S S site crash, board के हेल्पलाइन पर भी कोई जवाब नहीं। यहाँ पर देख सकते हैं पूरी जानकारी बताया गया है कि ओ एफ एस एस का जो साइट है वो क्रैश कर चुका है। बोर्ड की हेल्पलाइन नंबर पर जब भी छात्रों ने जब कॉल किया तो वहां पर भी कोई जवाब नहीं मिला है। तो क्या है जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी, तो इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिए। और आपको बता दें कि कल बिहार बोर्ड का साइट स्लो हुआ, परेशान रहे सभी शिक्षक एवं छात्र, यानी बिहार बोर्ड का जो साइट स्लो रहा जिसके कारण पूरे बिहार के शिक्षक और सभी छात्र परेशान रहे। यहाँ पर पूरी जानकारी बताया गया है कि जब पहले दिन नहीं शुरू हुआ हो सका ग्यारहवीं में एडमिशन, बिहार बोर्ड के साइट स्लो होने के कारण ग्यारहवीं में एडमिशन की प्रक्रिया बुधवार को शुरू नहीं हो सकी। न तो छात्रों का इंटीमेशन लेटर मिला, न स्कूल कॉलेज में फर्स्ट मेरिट लिस्ट आवंटित छात्रों का सूची निकाल सके। तो यहाँ पर इसमें बताया गया है कि सभी छात्र एवं शिक्षक परेशान रहे कल बिहार बोर्ड के साइट स्लो होने के कारण। आगे यहाँ पर देखिए इसमें बताया गया है, ये दैनिक भास्कर का आर्टिकल है जिसमें बताया गया है कि यहाँ पर देखिए बताया गया है कि ओ एफ एस एस की साइट दिन भर क्रैश रहने के कारण इंटर में नामांकन की राह देख रहे स्टूडेंट को बुधवार को देर शाम तक परेशानी होती रही। यानी बताया गया है कि कल ओ एफ एस का साइट स्लो होने के कारण यानी क्रैश करने के कारण कल पूरे दिन सभी छात्र परेशान रहे। पहले दिन इंटर में कोई भी नामांकन नहीं हो सका। सुबह ग्यारह बजे से लगातार देर शाम तक साइट नहीं खुलने से उन्हें चयन सूची की जानकारी नहीं मिल पा रही है। स्कूल और कॉलेज में प्लस टू स्कूल में भी लगातार कंप्यूटर और जानकारी से लेकर बैठे यानी सभी छात्र एवं शिक्षक चेक कर रहे हैं कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट कैसे डाउनलोड किया जाए, क्योंकि आपको बता दें ओ एफ एस का जो साइट है वो क्रैश कर चुका है। दोस्तों यहाँ पर आपको एक जानकारी और बता दें कि जो आप सोच रहे हैं कि सिर्फ आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट डाउनलोड नहीं हो रहा है, ऐसा नहीं है। पूरे बिहार के बच्चों का फर्स्ट मेरिट लिस्ट डाउनलोड नहीं हो रहा है क्योंकि साइट है जो क्रैश कर चुका है। इसको लेकर आपको बता दें कि एक यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जानकारी दिया गया है एडमिशन को डेट को लेकर। यहाँ पर बताया गया है कि स्कूल और कॉलेज में नहीं मिली चयन सूची तो दिन भर हायर सेकेंडरी स्कूल और कॉलेज के कर्मचारी सूची के लिए O F S S portal खोलने पर प्रयास करते हैं, लेकिन सर्वर एरर एवं वेबसाइट नोट रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है। अब अगर गुरुवार की सुबह प्रथम चयन सूची मिल भी जाते हैं, यानी बताया गया है कि आज अगर प्रथम चयन सूची अगर डाउनलोड होना शुरू भी हो जाता है तो नामांकन के लिए जरूरी तैयारी में समय लगेगा। गुरुवार को हर जगह नामांकन नहीं हो सकेगा क्योंकि शुक्रवार को मुहर्रम की छुट्टी है और उसके बाद शनिवार और फिर रविवार को रक्षाबंधन भी है। तो यहाँ पर इसमें बताया गया है कि गुरुवार को अगर आज बिहार बोर्ड का जो साइट है वो खुल भी जाते हैं और फर्स्ट मेरिट लिस्ट सभी छात्र डाउनलोड भी कर लेते हैं तो उसका नामांकन है आज तो नहीं हो पाएगा। और शुक्रवार को मुहर्रम की छुट्टी है और बात करें शनिवार की तो शनिवार को भी रक्षाबंधन को छुट्टी है, रविवार को तो वैसे ही साप्ताहिक छुट्टी रहता ही भी है। और यहाँ पर आगे बताएं कि ऐसे में बोर्ड को पहले सूची यहाँ यहाँ पर देख सकते हैं, ऐसे में बोर्ड को पहले सूची वाले के लिए चौबीस तक नामांकन की तय तिथि बढ़ानी पड़ सकती है। कई स्कूलों और संस्थानों में सोमवार से नामांकन शुरू होगा। यहाँ पर बताया गया है कि अब जो डेट है उसको लेकर ये आयास लगा रहा है कि अब जो डेट है इसको आप बढ़ाए जाए, क्योंकि आपको बता दें लगातार आप देखा जाए तो आप पूरा जो नामांकन जो प्रक्रिया दिख रही है, अगर फर्स्ट मेरिट लिस्ट आज भी जारी हो जाता है तो आप नामांकन जो होगा वो हो जाएगा सोमवार से, क्योंकि आपको बात है इस बीच में दो तीन दिन आपको छुट्टी भी है, स्कूल और कॉलेज बंद भी रहेंगे तो कैसे एडमिशन होगा। इसीलिए आप सभी छात्रों के लिए यही अपडेट है कि अब एडमिशन का भी डेट बढ़ेगा, आप लोग ज़्यादा परेशान मत होइए। और आपको साइट की बात करें यानी वेबसाइट कैसे खुलेगा तो आपको बता दें आज उम्मीद लगाई जा रही है कि आज शाम तक आपका जो साइट है वो खुलकर आपको देखने को मिल जाएगा। आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट आज से डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आपको बता दें पूरे चौबीस घंटा लगातार साइट क्रैश कर रहा है। ऐसे बिहार बोर्ड को भी जब छात्रों ने कॉल किया तो वहां पर भी बिहार बोर्ड के सभी जितने भी कर्मचारी उसको पता चल चुका है कि साइट क्रैश है, इसीलिए उन्होंने कोई जवाब तो नहीं दिया। लेकिन आपको बता दें इस पर काम चल रहा है और जल्द ही ये साइट खुलकर आ जाएगा। और आपको बता दें आपका जो फर्स्ट मेरिट में नाम है कि नहीं, इसका पता आपको पहले लग चुका होगा, क्योंकि आपको बता दें ऑनलाइन आवेदन में जो भी नंबर आप दिए होंगे, नंबर आप जो दिए होंगे ऑनलाइन आवेदन करने में और ईमेल आईडी, उस पर आपको उस पर आपको एक मैसेज ज़रूर आया होगा ऑनलाइन आवेदन जो नंबर से किया होंगे और साथ ही ईमेल से, उस पर आपको आप यानी एक मैसेज आया होगा जिसमें बताया गया होगा कि आपका सिलेक्शन फर्स्ट मेरिट में आ चुका है। आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि आपका अगर आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया है तो आपको मैसेज ज़रूर आया होगा, अगर नहीं आया मैसेज तो समझ लीजिए आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है। तो दोस्तों यही जानकारी थी। जैसे ही आपको ये साइट खुलकर आपके सामने शुरू हो जाएगा तो मैं आपको जल्दी से एक वीडियो लेकर आ जाऊंगा जिससे आपको बता दूंगा कैसे आपको डाउनलोड करना है। इसीलिए वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जितने भी अपडेट होते हैं उसका हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।